नमस्कार गूर्ड लग्टिट्स देख रहे हैं आप आपके साथ में हूँ दिवयतिवारी अंख हरे के जीवन में अलग महत्तो रखते हैं अंख इस्तिती को बिगार भी सकते हैं और बहतर भी बना सकते हैं तो हम मूलांख के मुताबिक भविश्य जानेंगे साथ ही चर्चा करेंगे आश्टमी की लेकिन सबसे पहले स्वागत करते हैं अंख जोतिशाचारे डॉक्टर कैलाश प्रग्य सुथार जी का जो कि आपके समस्याओं के समाधान बताएंगे पंडिजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है गुडलक टिप्स के सभी दर्सकों का आज का दिन बहुत मंगल में हो माध्दुर्गा का पूना सिर्वाद आप सभी को में तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं हमारा नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है चली शुरू करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं मुलांख के मुताबिक आपका भविश्य नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे आपके मुलांख के नुसार क्या कहता है आपका भविश्य और सुरुवात करते हैं मुलांख एक से सूर्य कांक है आज आप मीठा बोलकर मीठी वानी से अपने काम पूरे करवा सकते हैं आप सिर्फ अपने जरूरी कामों पर ध्यान दे और बाकी काम सामने से हटा दे दोस्तों और रिष्टेदारों का आपको पूरा सयोग मिलेगा मुलांख एक के लिए सुब रंग के अगर हम बात करें सफेज जो रंग है खान पान के अंदर और इंटीरियर के अंदर आपको बहुत लाबदाएक सिद्ध होगा मुलांख दो चंद्रमा का भोले संभू भोले नात कांक है कई मामलों में आपको तारीफ मिलेगी रिष्टेदारी की कोई पुरानी परेशानी अगर चली आ रही है तो उसे आज मिल बैटकर सुल जा सकते हैं परिवार के लोगों का आपको हर मोर्चे पे सयोग मिलेगा मुलांख दो के लिए सुब रंग के अगरम बात करें सिलेटी जो रंग रहता है दर्सको बहुत लाबदा एक सिद्ध होगा आज आपके लिए मुलांख तीन अंक जियोतिस का सर्वस्रेश ठंक है मरी सत्ता और सरकार कांक है आपको थोड़ा समझोता भी करना होगा अपने कामकाज के अंदर आज आप किसी भी समश्या को निप्टाने की हिम्मत रखेंगे नए लोगों से भी बहुत अच्छे संबंद बनेंगे और वह संबंद आपको आर्थिक और सामाजिक फाइदा भी दिलाएंगे मुलांक तीन के लिए अगर सुब रंग केम बात करें नीला जो रंग रहता अगर आप वाहन खरीद रहें अश्टमी का दिन है बहुत पवित्र दिन है तो वाहन खरीदना इंटीरियर करवाना किसी भी तरह की चीजों में नीले रंग का परियोग करतें बहुत लाब पंडी जी ने आपको बता दिया लेकिन कई जगे आपको सफलता भी मिलेगी तो कई जगे आपको साफधानिया भी बरतनी होगी आगे आपको बताएंगे मुलांक 456 के बारे में लेकिन उससे पहले कॉलर इस वक्त हमारे साजुड गए हैं उनसे बातचीत कर लेते हैं दिंद्री एक शूर्य वाले हैं डोनों ही जो हैं बिद्वानसक अंक कॉलेयियों गाहे चाल मुलांक नुष्ऑञ्यांक ़ोलों ही है दोनों ही जो हैं विद्वन्सक अंक माने जाते हैं इन अंक वालों को सदेव अपने जीवन को व्यवस्थित तरीके से चलाना चाहिए उम्र में जो बड़े रहते हैं मेल उनका पुरा सयोग और सलहा से काम कीजिए अगला जो वर्स रहेगा 2020 दो और दो च्यार क्यंक का रहेगा 19 जनवरी 2020 के बाद आपको अपने काम के अंदर अपने व्यापार के अंदर अच्छे सफलता मिलेगी लेकिन च्यार कंक राहु का पित्रों का माना जाता है जो पूरवज दुनिया में नहीं रहे उनके निमत दान पुन करना सरदानुसार अपनी बेहन बेटी को कुछ देना आपके लिए हमेशा व्यापार में और परशनल लाइफ में भी लाबदाएक सिद्ध होगा और शली अब बात करते हैं नवरातर की भी क्योंकि आज महाशक्ती की आच पे सवरूप की पूजा आचना की जा रही है यानि कि महागोरी की लेकिन इस दिन क्या विशेश किया जाना चाहिए इसको समझने के लिए जान लेते हैं पंडी जी से पंडी जी आज कितना महतो व मुक्ती से चिंता से मुक्ती पाने का दिन है आज के दिन विधी विधान से अश्टमी वाले दिन मा गोरी की पूजा पाठ जितने सचे मन से की जाए आपको सफलता मिलती है और एक चीज हमेशा हम नवरात्राओं में कहते हैं नवरात्राइं आदी सक्ति का नारी का कीजिए आपको बहुत फाइदा रहेगा एक कॉलर इस वक्त माइसा जुड़ गए हैं जैपूर से कमल जुड़े हुए हैं कमल बोल सुवागत है आपका क्या जानना चाहते हैं आप प्रेश्टी कर सकते हैं पंडे जी से कि जुलाई 1992 वही दो रेक तीन कांक और भाग्यांक अपने आप में साथ का केतु का अगला जो वर्स रहेगा 2020 वह रिष्टा होने के लिए तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन व्युवा के लिए वर्स के अंत तक आपको इंतजार करना पड़ सकता है चलित का समय उतना खराब नहीं है जितना आप सोच रहे हैं भगवान विष्णु की कृष्ण की पूजा अर्चना करना भगवान विष्णु के किसी स्वरूप की पूजा अर्चना करना आपकी गुडिया की ये बहुत लाबदायक सिद्ध होगा पीले रंका पुखराज गुरुवार वाले दिन शाम को पहना आईए और भगवान कृष्ण के मंदिर में ठाकुर जी के मंदिर में माखन मिष्णी का भोग लगाए तो रिष्टा भी बहुत जल्दी होगा और वह लंबा चलेगा और पारिवारिक जो वैभाईक जीवन है बहुत सुखद रहेगा पंडिर जी मुलांक एक दो तीन के बारे में तो आपने बता दिया था लेकिन मुलांक चार पांच शे के बारे में क्या कहेंगे कारियत छित्र में आपको उन्नत्ती मिलेगी परमोसन के और मन पसंद जगे ट्रांस्फर होने के योग है मुलांक चार के लिए सुब रंग के अगर हम बात करें लाल जो रंग रहता है विशेश रुप से लाबदाएक सिद्धोगा आजापकी मुलांक पांच बुद्ध का भगवान श्री गणेश का गणपती कांग है गुप्त बाते सारवजनिक हो सकती है अगर आप किसी विशेश महकमे से तालुकात रखते हैं तो अपने काम में बहुत ध्यान रखेगा कामकाज के लिहास से दिन उतना अच्छा नहीं है जितना आप सोच रहे हैं स्वास्थे भी आपका बादित रह सकता है मुलांक पांच के लिए सुब रंग के गरम बात करें नीला जो रंग रहता है जर्श को बहुत लाबदाएक सिद्धोगा आज आजाप मुलांक छे सुक्र का देवी कृपा कांग के आज नवरात्राओं का अश्टमी का दिन है देवी का दिन है दिमागी स्तर पर चुनोतिया मिलती रहेगी दिमाग में कुछ ऐसे सवाल रहेंगे जिनके जवाब आपको साइधी मिल पाहें हाँ नारी सक्ती के साथ सम्मंद बहुत मजबूत होंगे बहुत लाब रहेगा आप थोड़ा थोड़ा परिसान रह सकते हैं अपने दोस्तों को लेकर मुलांक छे के लिए सुब रंग के अगरम बात करें हरा जो रंग रहता है दर्स को बहुत लाबदा एक सिद्ध होगा आज आपकी चले चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन उससे पहले कॉल और उस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं यूपी से अश्योख हमारे साथ जुड़े हुए हैं अश्योग बहुत सुवागत है आपका किसके बारे में आप जानना चाहते हैं प्रैश्ण कर सकते हैं नमस्कार असोग जी मेरी डेटा उपर्द है उननिस मई उननिस सो पिच्यासी उननीस एक और नौ सूर्य और मंगल ने मिलके सूर्य का निर्मान किया है सूर्य अपना आप में राज योग का कारक रहता है और आपका भाग्यांग जो है वह भी पांच कंक बुद्ध का वकालात का रहता है तो वकालात में राज योग या तो सरकारी वकील बन सकते हैं या Judicial Services में, RGS या ADJ में भी आप जा सकते हैं, समय चलित का बहुत अच्छा चल रहा है, 2020 और 2021 दोनों वर्स भी सर्वस रेश्ट रहेंगे, आप किसी भी गणे इस मंदिर में बुद्वार वाले दिन दर्शन कीजी, सफेद रंग, आस्मानी रंग और हरा रंग, इन रंगों क परियोग अपने कपड़ों में जितना ज्यादा करेंगे, आपको अपने फिल्ड के अंदर, अपने वकालात के छेतर के अंदर बहुत लाब रहेगा, पन्ना जो रहता है, वो धारन कीजी, बुद्वार वाले दिन जोदपुर से अगले कॉलर, कनया लाल इस वक्त हमाई सा जोड़े हुए है, कनया लाल जी, क्या जाना चाहते हैं, सवाल कर सकते हैं? का अंक रहता है, वो राहू का फित्रों का माना जाता है, लेकिन नेगेटिव सूर्य का भी माना जाता है, और इसका जो विप्रित अंक रहता है, आंठ को ही माना जाता है, अगस्त का महिना, आंठ हुआ महिना, इसलिए उसमें आपको नुक्सान हुआ, च्यार तेरा, आगे भी नुक्सान हो सकता है कारिय की अगर बात की जाए चार कांक नोकरी के लिए सर्वस्रेश्ट रेट आप मेहनत कीजिए अगला वर्स भी दो हजार बीस दो और दो चार के अंक का रहेगा आपका अनुकूल वर्स है आपको लाब रहेगा भगवान गनेश की और विश् सवाल है और अगर आप भी समस्याओं का समाधान चाते हैं तो फोन लाइन समारी खुली हुई है और नंबर्स पर कॉल करके आप अपनी समस्याओं का हल जान सकते हैं आगे भी चर्चा को अमजारी रखेंगे लेकिन पंडी जी क्यूंकि आज हम नवरात पर भी चर्चा कर हैं लेकिन यह का जाता है कि माता की पूजा तभी संपन होती है जब कन्याओं का पूजन किया जाए कई लोग अश्टमी को पूजन करते हैं और कई लोग नवमी को करते हैं लेकिन सही क्या है दर्सकों बहुत एक कन्फूजन रहता है कि अश्टमी को कन्या पूजन करे या नवमी को एक साफ सुत्रा सीधा सा तरीका रहता है आपकी जो कुल देवी रहती है जिस परिवार में जिस कुल में आपका जन्म हुआ है उस कुल देवी को कितने निमित पूजा पाठ की जाते हैं कितने दिनों का आप अनुष्ठान करते हैं कितने दिन आप घट स्थापना क करके रखते हैं उसके अनुरुपी कन्या पुजन करवाये जाता है असी से नभी प्रतिसद को ही कन्या पुजन करवाये जाता है क्थ लिखो अगर आपको मालूम नहीं है किसी भी तरह से तो आप अश्टमी को कन्या पूजन करवाईए और अगर आपको मालूम है विधिवत तो आप नौमी को भी पूजन कर सकते हैं लेकिन भोजन में क्या-क्या बनाना चाहिए और भोग किन-किन चीजों का माता को भी लगा है दर्सकों अश्टमी और नहुमी को अगर आप कन्या पूजन करते हैं कन्याओं को खाना खिलाते हैं तो मा गोरी और मा दुर्गा को काले रंग के जो चने रहते हैं चने का भोग चने की सबजी बनाना वह अत्यंत प्रिय रहता है पीले रंग का कोई भी मिश्ठान आप कन्याओं को खिलाइए काले रंग के चने की सबजी बना के खिलाइए और विधीवत रूप से जब भी कोई कन्या आपके घर भोजन करने आए तो कच्छे दूद और गंगा जल से उ बहुत लाब और आपके जीवन में नुकुलताएं भर जाएंगे तो आगे आपको और भी मूलांग के बारे में बताएंगे और साथी साथ बताएंगे कि आज क्या खास उपाय किया जाना चाहिए माता को प्रसंद करने के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ लेकिन फिलाल का आठ वा दिन और घरों के साथ-साथ मंदिरों में भी विशेश कारक्रम चल रहे हैं पूजा आठचना की जा रही है और इसलिए आज हम अपनी खास पेशक्रश लेकर आए हैं जिसमें आपको बता रहे हैं कि कैसे किया जाए कन्या पूजन क्या हो माता को चड़ाने के ल पंडिक जी नमस्कार अनिता जी तीन जन्वरी 93 का जन्म है मैं डॉटर का और इसकी शादी के बारे मैं मैं पूछना चाहरे हूँ कब तब होगी कैसे रहेगी किस अंक वाले को ढूंदें कहा ढूंदें यह सबी ज़वाला पर रहे हैं जी अनिता जी तीन तारीक अपने आप में गुरू का ब्रस्पति का अंक माना जाता है सबसे पहले तो बढ़ाई क्योंकि सर्व स्रेश्ठ अंक माना जाता है इन अंक वालों का जीवन सदेव सुखमे रहता है तीन कंक वालों को सदेव एक, चार, पांच और तीन अंक वालों से जुआ करना बहुत लाबदाइक रहता है एक से तातपरिय एक दस उन्नीस और अठाईस जनम तारीक वालों से और चुंकि चलित में समय बुद्ध का चल रहा है वो सर्वोस्रेश्ट चल रहा है तो आगामी 2020 जो कलेंडर वर्स रहेगा उसमें आपकी गुडिया का रिष्टा अराम से अच्छे से बैठ भी जाएगा और हो भी जाएगा थोड़ी बहुत अगर बाधा आ रही है मन मुताबिक रिष्टा नहीं हो रहा तो किसी भी सिव मंदिर में शाम के समय अपने गुडिया को जो भी मनत हो जो भी दोग लगा सके लगा तुस्से स्वार्थ की पूरुति रहेगी शिक्षा में भी फाइदा रहेगा और विवाहित में भी फाइदा रहेगा जोदपूर से एक दर्शक जुगल किशोर इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं जुगल जी बहुत स्वागत है आपका क्या जानना चाहते हैं आप प्रेश्न कर सकते हैं कि मेरे बच्चे का जनम 26 और 27 तारीक को सुब है 27 चाहर उन्नीशो चोरानू जी चाहर उन्नीशो चोरानू को सुब है पांज बजगे सत्ताउन मिन पे हुआ है जनमिस्तान है पिपाठ शिक्री जोद्पूर अपना प्रश्न कीजिए सर इसकी नोगरी के बारे में पूछना है नोगरी इसने पी एसी नर्सिंग की है जो परिक्षा पांग से दिये इसकी नोगरी में बादा आरी हैं क्या कारण है जी 27 तारीक दो और साथ नो कांग भाग्यांक भी नो है नो मुलांक में नो भाग्यांक में इतना जब प्रबल मंगल रहता है वो हमेशा बादा का परिचाइक रहता है चूंकि नो कांग मंगल खून का भी मालिक रहता है और वो मेडिकल लाइन के अंदर है तो वो प्रोफ जब मंगल के साथ आता है, राज योग पैदा करता है, सरकारी नोकरी लगने के पूरे योग बन रहे हैं, प्राइवेट में आप महनत कीजिए, लेकिन जब भी सरकारी नोकरी निकले, तब जरूर आवेधन कीजिए, किस्मत का पूरा सयोग मिलेगा और आपका काम बन चुनकि इतना प्रबल मंगल है बजरंग बली के मंदिर में जरूर दर्शन करते रहे हैं आपको उनका पूरा असिरवाद लेना चाहिए उमीद करते हैं कि आपको फिर सवालों के जवाब मिल गए होंगे और अब आगे बढ़ते हैं चर्चा को आगे बढ़ाते हैं पंडे जी क्योंकि ब्रेक पर जोने से पहले हम कन्या पूजन का जिक्र कर रहे ते लेकिन कन्याओं को उपहार में क्या विशेश दिया जाना चाहिए दिविया जी एक बहुत बड़ा कुशन रहता है कि कन्याओं को उपहार स्वरूप दिया क्या जाए आजकल तो मॉडनाइजेशन है बहुत सारे अच्छे गिफ्ट मिलते हैं और लोग देते भी हैं इलेक्ट्रोनिक आइटम या अन्य चीजे लेकिन बात जब अध्यात्म की धर्म की मानी जाती है आप अपनी खुशी से कन्याओं को कुछ भी दे सकते हैं लेकिन लाल रंग की जो चुनरी रहती है और मेहंदी जो रहती है चूड़ी जो रहती है यह जो लाल रंग का समावेश करके स्रिंगार का जो समान रहता है कन्याओं को देना सर्व स्रेश्ट रहता है उसके साथ आप जब भी दे फल जो रहता है चुंकि सास्त्रों के अंदर फल को भी सदे आशिरवाद का स्वरूप माना गया है तो पीले रंग या लाल रंग का फल आपको कन्याओं को देना चाहिए तो वह अपने आप में पुन आशिरवाद भी प्राप्त होता है म बहुत बार देखा जाता है कि लोग कन्याओं फूजन तो खाना खिलाते हैं साथ में लड़के का भी भोजन करवाते हैं वह लड़गा अपना पे भैरव का परतीक होता है जिस तरह से देवी पूजा के साथ बहरव पूजा भी की जाती है और भैरव बहुत बार आपने द साती है और वहां दस्मी वाले दिन कन्याओं को भी बोजन करवाये जाता है तो यह भैरव का जो परतीक माना जाता है लड़का इसको भैरव के परतीक के रूप में इसको भी ससम्मान बोजन करवाना चाहिए कन्याओं के साथ क्योंकि मादुरुगा के साथ जब तक भैरव पूजन ना किया जाए वह पूजन अधूरा रहता है इसलिए एक लड़के को विधिवत रूप से कन्याओं के संग बिठा के बोजन करवाना चाहिए उसे भी संसमान सफेद रंग के गिफ्ट देने चाहिए और चलिए अब बात करते हैं आगे के मुलांक यानिकी 7-8-9 के बारे में जी दर्सकों मुलांक साथ केतु का जल देवता कांग है सुख सुईधा पर खर्चा करने का पूरा मन बनेगा जीवन साथी के साथ समय बहुत अच्छा बीतेगा प्रेम और सयोग भी मिलेगा ससुराल पक्षे विशेश रूप से आज मुलांक साथ वालों को फाइदा रहेगा मुलांक साथ के लिए सुब रंग के गरम बात करते हैं सफेद जो रंग रहता है दर्सकों बहुत लाबदाएक से दोगा आज आपके मुलांक आठ सनी का देवी कृपा कांग है और सनी का भी आँखे आफिस में अधिकारियों से पूरा सयोग नहीं मिलेगा रविवार का दिन होने के बावजूद भी आप आपको अधिकारियों की वज़े से आफिस जाना पड़ेगा लेकिन वानी पर पूरा सैयम रखें किसी भी तरह के विवाद से दूर रहेगा अन्यता विवाद भी हो सकता है इस्टुडेंट्स के लिए समय थोड़ा नकारात्मक रहेगा मुलांक आठ के लिए सुब रंग ये गरम बात करते हैं के सरिया जो रंग रहता है दर्सकों वह बहुत लाबदाएक सिद्ध होगा आजाब की मुलांक नौ मंगल का अंख है मंगल मुखी सदा सुखी सेहत ठीक ठाकी रहेगी पुराने रोग भी खत्म हो सकते हैं उनसे मुक्ती मिलेगा पुराने कामों से फाइदा जरूर मिलेगा रुकावा पैसा भी मिल जाएगा लेकिन नए सिरे से किसी को उधार न दे मुलांक नौ के लिए सुब रंग के अगरम बात करें आस्मानी जो रंग रहता है कपड़ों के अंदर विशेश रूप से बहुत लाबदाएक सिद्धोगा आज आपके हिकी हो पंडिजी कहते हैं कि मंत्रू में बहुत शक्ती होती है तो आज की दिन किन मंत्रों का जाप किया जाना चाहिए कर देवी का जो स्वरूप रहता है उनमें विदी मनों कामना शिद्धी के लिए किया जाता है तो मनों कामना शिद्धी के लिए करोति सान सुभ हेतिश्वरी करोति सान सुभ हेतिश्वरी सुभानी बद्राणी वियंतु चापत इस मंत्र को सदेव मनों कामना पून मंत्र माना जाता है आप देवी की विदी विदान से पूज चैनल को बहुत सारे लोग विद्वान व्यक्ति रहते हैं उन्हें पूरी जानकारी रहती है कि हवन कैसे किया जाता है लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी रहते जैने जानकारी नहीं रहती आधा धूरा ग्यान जहर के बराबर रहता है अगर आपको हवन अनुष्ठान की जानकारी नहीं है आपके सेविद्वान वेक्ति के सानिध्य में अपने घर पे भी कर सकते हैं किसी मंदिर में जाकर भी हवन अनुष्ठान कर सकते हैं आज के दिन मादुरगा का दुरगा सब्ध सती के पाठ जा編ी, अगर हवन किया जाए मादुरगा का हवन अपना पर बहुत लाब रहेगा और कोई खोट कचेरी मुकदमे बाजिया राजनयतिक समस्या चल रही है। तो मां बगला मुखी का नुष्ठान अपने घर पे करवाईएगा विद्वान व्यक्ति के सानिध्या में। लेकिन क्या दान का भी कोई महत्तो होता है और अगर दान किया जाए तो किन किन चीजों का। दर्स को चुंकि आज का दिन ही मा आदि सक्ति का नारी सक्ति का दिन है दान करना सरोस्रेष्ठ है लेकिन सफेद रंग का और लाल रंग का उसमें भी वस्त्रों का दान करना आज के दिन सरोस्रेष्ठ माना गया है वह भी घर की बहन बेटी और वह नारी सक्ति जो है आपके आसपडोस में कोई विद्वा या जरूरतमंद अगर महिला सकती हो तुन्हें वस्त्रों का दान कीजिए वह भी सफेद और लाल रंके उनसे आपके तमाम कष्ठ दूर रहेंगे आपको गर संतान संबंदित समझ्या है तो किसी विद्वा व्यक्ति को सफेद रंके क पड़ों का दान कीजिए सफिद मिठाई भी साथ में दे सकते हैं और पाली से इस वक्ते कॉलर हमाइसा जुड़ गई है दिपिका दिपिका बहुत स्वागत है आपका किसके बारे में आप जाना चाहती है प्रश्नी कर सकती है आप डिटेल्स देकर जी प्रश्नी करिए अ जी दिपिका जी आठ कांख अपना पे सनी कांख है उठा पटक कांख माना जाता है अगला वर्स दोजार भीस चार क्यंका जिस तरह से अमने पहले भी बताए चार और आठ की नहीं बनती अगले वर्स अपने पून रूप से अपने स्वास्थे का ध्यान रखेगा और आप किसी भी ऐसी जगे नोकरी ना कीजिएगा जिसमें आपको नुक्सान हो सकता है या भारी भरकम पैसा देने के बाद आपको कोई नोकरी मिल रही हो तो उसमें भी आपके साथ दोखा चिटिंग या फ्रॉड हो सकता है रही बात नोकरी की मेडिकल का जो फिल रहता है होटल म मौडलिंग का जो फिल रहता है उसमें आपको बहुत लाब रहेगा नोकरी लगजाए जैपूर से एक और कॉलर अंजना इस वक्त हमाई सा जुड़ गई हैं अंजना बहुत स्वागत है आपका क्या जाना चाहती है आप सवाल कर सकती है नमस्कार पंड़ जी नमस्कार अंजना जी मैं पहले वी वैसे आप से बात कर जाकी हूँ आज मैं अपने भाईया के लिए पूछना चाहते हूँ जी जी मेरे भाईया का देटो बढ़त है 23 अगस 1971 जी यानि 22 और 23 की रात को एक बच के 5 मिट एम जी सुबह का है और वो बाहर लगानों के वह छलती रहेगी जी आंजिनाजी कुंकि पांच क्यंक वाले हैं बुद्ध परधान आपके वहिया हैं उननीस अप्रेल दो हजार बीस के बाद ट्रांसफर के परबल योग बनेंगे तब उनका ट्रांसफर भी हो जाएगा चुनकि बुद्ध बर्दाने भगवान गणेश की पूजा अर्चना करना चाहिए वो करे चाहिए उनकी वाइफ या घर में जो बच्चे हैं वो करे तो उ नुकुलताई रहेंगी स्वास्ते ठीक रहेंगा और शली अब बारी है आज के गुड़ लग टिप्स की जी गुड़ लग टिप्स अपने आप में एक विशेश टिप जिसे आप बहुत फाइदा ले सकते अश्टमी को अपनी बहन बेटी को घर बुलाकर विदी विदान स ससम्मान बोजन करवाएं और लाल रंग के कपड़े विशेश रूप से ध्यान दीजिएगा दर्स को लाल रंग के कपड़े और उपहार गिफ्ट में ससम्मान देवें आपके उपर कभी भी करजा नहीं होगा धन का आगमन ही आगमन रहेगा लाब ही लाब रहेगा पून जरूप से मा की किर्पा के लिए आज के दिन बहन बेटी को घर बुला कर अगर कोई नाराजगी चल रही है तो आज के दिन उसको खत्म कर लेजिए तो आज के हमारे खाल्स प्रोग्राइम में इतना ही उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का कारकरम बेहद ही पसंद आया होगा कैलाज जी हमारे शो में आने के लिए और इतनी सारी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया उन्हां अश्टमी की नवरत्राओं की बहुत बहुत सुब कामनाई अगले रईवार को फिर मुलाकात होगी जैस्ट्री किष्णा तो अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें हर अभिवार को कॉल कर सकते हैं लेकिन फिलाल के लिए इतना ही पुली टीम को दीजे इजासत नमस्कार